इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। टेनली ग्रेस 20 मिलीग्राम टैबलेट, टाइब दो डाइबिटीज मेलिटिस के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली दवा है। स्वस्थ आहार और नियमित व्यायाम के साथ इसे ब्लड शुगर लेवल को नियंतरित करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है। ये किड्नी की क्षती और अंधेपन जैसी डाइबिटीज की गंभीर समस्याओं को रोकने में मदद करता है। टेनली ग्रिस 20 मिली ग्राम टेबलेट को आम तोर पर तब निर्धारित किया जाता है जब आहार और व्यायाम या अन्य दवाएं अकेले ब्लड शुगर लेवल को नियंतरित करने के लिए परियाप्त साबित न हो। आपका डॉक्टर इसे अकेले या डाइबिटीज की अन्य दवाओं के साथ कॉम्बिनेशन में दे सकता है। इसे भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जा सकता है। दोज आपकी कंडीशन और ब्लड शुगर लेवल पर निर्भर करेगी। डॉक्टर की सलाह अनुसार ही इसका इस्तेमाल करें। अधिक्तम लाब पाने के लिए इसे रोज एक तैस समय पर ही लेना चाहिए। जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता तब तक दवा लेना बंद न करें। यह दवा आपके ब्लड शुगर के स्तर को नियंतरित करने और भविश्य में गंभीर जटलताओं से बचने में मदद करती है। इस दवा के सेवन के दौरान डॉक्टर द्वारा बताए गए डाइट और व्यायाम से जुड़े दिशानिर देशों का गंभीरता से पालन करें। आपकी जीवन शेली डाइबेटीज को नियंतरित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको किसी लक्षन का अनुभव हो तो आप इसे ले सकें। अगर साइड इफेक्ट नहीं जा रहे हो या आपको परेशान कर रहे हो तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको कभी भी किड्नी या होट की कोई बीमारी या पैंक्रियस से संबंधित समस्या हुई तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। गर भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। कुछान्य दवाएं जो आप ले रही हैं, इस दवा के कार्य में हस्तक्षेप कर सकती हैं। इसलिए, यह सुनिश्चित करे कि आपके द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली सभी दवाओं की जानकारी आपके डॉक्टर को है। इस दवा का सेवन करते समय शराब को सीमित मातरा मिले क्यूंकि इससे ब्लड शुगर के स्तर में कमी आने का जोखिम बढ़ सकता है। दवा सही तरीके से काम कर रही है इसकी जाच करने के लिए आपको किड्नी फंक्शन और ब्लड ग्लूकोज लेवल जैसे नियमिट टेस्टों की आवशक्ता पड़ सकती है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।